दुकान में क्यों आ रखी हो आप?
कॉफी लेने।
तो उस पर इतनी आवाज़ हो रही है, इतनी आवाज़ हो रही है, पूरे कानों में दर्द हो रहा है। और अगर आज जीत जाएंगे तो सेमीफाइनल में पहुंच जाएंगे भाई।
हल्के कदमों से दौड़ना शुरू किया, अंपायर को पार करते हुए
सिट साला।
तो टीम को लगने वाला दूसरा झटका दीपक के रूप में।
हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से। अभी सुबह के नौ बजने वाले हैं और आजकल यहाँ पर भी बहुत लेट धूप आ रही है। देखो नौ बज गए हैं और यहाँ पर भी नहीं धूप आई। और सोचो हमारे तरसाले वाले घर में आजकल कितने बजे धूप लग रही होगी। मुझे लगता है दस बजे लग रही होगी आजकल। और काफ़ी टाइम से मैं वहाँ पर गया भी नहीं। और यहाँ से मैं देख लेता हूँ, वैसे धूप तो आ गई है यहीं पास में। चलो भाई अब करते हैं स्कूल जाने की तैयारी। I mean Rishu को स्कूल भेजते हैं। Rishu तैयार हो गया? चलो अभी Rishu भी तैयार हो रहा है। तैयार हो नहीं रहा है, इसको तैयार करवा रहे हैं। क्या हुआ, क्या हुआ?
हम्म
जल्दी चलो। दुकान में क्यों आ रखे हो आप?
कॉफी लेने,
कॉफी लेने? हाँ। किस चीज़ के लिए?
पढ़ाई करने के लिए।
पैसे कहाँ हैं?
वैसे तो यह है।
कहाँ से आए रे? चोर की तो नहीं लाए क्या?
नहीं।
ऑल इन वन सब है ना, हिंदी इंग्लिश, या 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 यही चाहिए भाई।
Yup yup.
कौन सी वाली चाहिए?
हाँ अब Rishu की कॉफ़ी भी समाप्त हो गई है, तो एक ये नई कॉफ़ी लिया आज।
भाई पैसे लेगा? How much this price?
कौन सी Coffee है ये?
कितने की?
शादी है क्या?
हो गया हो गया।
चलो भाई को प्रणाम करना। चलो भाई आज के दिन का पहला काम हो गया है, Rishu को स्कूल छोड़ दिया है। अब आजकल के दिन देखो ना, अंदर बहुत ठंड लगती है, तो बच्चे सब बाहर पे चटाई वगैरह लेकर आ रहे हैं। अभी मॉर्निंग असेंबली हो गई है और उसके बाद बाहर पे फील्ड में सब लोग ऐसे बैठते हैं क्लास वाइज। और बाकी इधर से सामने देखो ये दिखता है चौखम्बा, तो देखो चौखम्बा कितना साफ दिखाई दे रहा है आज। वाह, कहीं भी बादल नहीं है आज। Rishu को स्कूल तो भेज दिया है, लेकिन किस हालत में भेजा वो तो मैं ही जानता हूँ। एक तो ठंड और दूसरे में ना जो बाइक है, बाइक पे जो पेंच निकल गए थे ना दो उसके, तो उस पर इतनी आवाज़ हो रही है, इतनी आवाज़ हो रही है, पूरे कानों में दर्द हो रहा है। और ये देखो बाइक की छोटी सी प्रॉब्लम है। और ये देखो भाई, ये धागा भी लगाया है इस पर और ये एक तार से बांधा भी है, लेकिन फिर भी ना ये बज रहा है, ढीला है, तो इस पर नेट लगाना पड़ेगा यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। अब देखो भाई सिर्फ ये दो पेंच निकल रखे हैं और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है बाइक में, और इसकी वजह से ना बाइक चलाने का मन ही नहीं कर रहा है। और इसीलिए कहते हैं कि हर छोटी बड़ी चीज़ की वैल्यू करनी चाहिए। वो एक दुआ है ना कि जहाँ काम आवे सुई काहे करे तलवार, मतलब सुई का अपना काम होता है, तलवार का अपना काम होता है। सुई का काम तलवार नहीं कर सकती है और तलवार का काम सुई नहीं कर सकती है। तो सेम यहीं पर है, छोटी सी पेंच है बट उसका भी अपना ही काम है भाई। पूरी बाइक में ना <laughs> <laughs> अगर वो ही नहीं होगी तो फिर बाइक जुड़ेगी कैसे। चलो जी अब चलते हैं घर। अभी सुबह के साढ़े दस हो रहे हैं और मैं घर में आ गया हूँ। घर में आकर फिर से तैयार भी हो गया हूँ क्योंकि आज हमारा एक मैच है क्वार्टर फाइनल पेंच गांव में, क्योंकि वहाँ पर हम दो तीन मैच लगातार जीत गए हैं और अगर आज जीत जाएंगे तो सेमीफाइनल में पहुँच जाएंगे भाई। तो आज का मैच ना बहुत महत्वपूर्ण है हमारे लिए। और पेंच गांव यहाँ से लगभग तीस किलोमीटर दूर है। आज दूसरा मैच है ना, तो इसलिए बारह एक बजे तक हम वहाँ पहुँचेंगे और उसके बाद देखते हैं मैच कैसा रहता है। चलो भाई हमारी गाड़ी भी यहाँ पर तैयार है अभी, बाकी सारे प्लेयर भी धीरे धीरे करके आ रहे हैं। प्रणाम अंकल जी। Hello bro. क्या की तो नहीं होता नाखरा। चलो भाई अभी हम लोग पहुंच गए हैं पेंच गांव में। ओहो पेंच गांव में हम आज चौथी बार आ रहे हैं, मतलब चार मैच हमने यहाँ पर खेल दिए हैं, एक दिन बीच में नहीं खेला था। मैं सोच रहा था हमारा यहाँ पर क्वार्टर फाइनल मैच होगा, लेकिन प्री क्वार्टर है और इसके बाद दो मैच और होंगे अगर सेमीफाइनल में पहुँचना है भाई। तो देखते हैं। आज भी हमारा फील्ड फर्स्ट है, टॉस हम ही लोग जीते हैं। बाकी आज हमारा मैच है के सी सी कालीमठ। बैट्समैन भी आ गए। अब देखो भाई आज अंशु भी आया है मैच देखने के लिए। बाकी हम तो फील्डिंग करते हैं अभी, बाकी अंशु दिखाएगा मैच।
तो चलो भाई आज मैच मैं दिखाऊंगा, तो मैं भी बाउंड्री के बाहर अच्छे जगह से बैठ जाता हूँ वहाँ पे देखने के लिए सबसे बढ़िया हो। और हमारे गांव की टीम से ओपनिंग बॉलिंग पे आए हैं गुरु प्रसाद। तो पहली गेंद एक और वाइट, पर बॉल तो भयंकर डाला यार ये लड़का ना।
पुनः छोर से लंबा रन लेते हुए अंपायर के बॉल को पार करते हुए इसको उठा के खेला और गेंद गई छह रन।
अभी पहली इनिंग समाप्त हो चुकी है और सामने वाली टीम ने बनाए लगभग एक सौ चार रन, तो एक सौ पाँच का टारगेट है। तो चलिए अब दूसरी इनिंग भी शुरू होने वाली है। और अभी सामने देखो हमारे गांव की टीम भी रेडी होने लग गई है। तो ये है हमारी टीम की सलामी जोड़ी, कैप्टन भरत सिंह खोयाल और साथ में दीपक सिंह बिष्ट। पहली गेंद right arm over the stump, umpire को पार किया और ओ सिट,
और यहाँ पे start लेंगे भरत, नॉन स्टार्ट पहली गेंद को इसको बोल्ड किया भरत को।
क्या बॉल डाली भाई, पूरी गिल्लियाँ बिखेर दी भाई।
भूपेंद्र को मिलने वाली पहली सफलता अपने ओवर की पहली और टीम के ओवर की पहली गेंद पे बोल्ड आउट होके यहाँ पे अपने अगली गेंद के साथ अंपायर राउत को पार करते हुए अच्छी गेंद इसको पॉइंट की तरफ धकेला करता हुआ पे पॉइंट के खिलाड़ी यहाँ पे गेंद को फील्ड करता, दोनों बल्लेबाजों ने एक रन लिया।
क्या बॉल डाली, कुछ समझ में नहीं आया भाई बॉल के। पहला रन हमारी टीम को आने वाला है, पहला रन है।
यहाँ पे दीपक अंपायर रावत से गाल लेते हुए एक स्टंप का गाल लिया यहाँ पे, इधर दीपक तैयार, उधर बॉलिंग मार्क पे भूपेंद्र तैयार,
और ये है Cool Pahadi, अब आया खेलने के लिए।
और भूपेंद्र के लिए अच्छी गेंद, फिर से बॉल और बैक ड्राइव वहाँ पे ऑफ साइड में अगली गेंद के साथ अच्छी गेंद यहाँ पे अगले दौर में प्रवेश करना है। विपिन चले, उधर दीपक तैयार, इसको लेफ्ट साइड में इसी एक रन के साथ इसको बढ़ता हुआ पंद्रह रन एक विकेट के नुकसान से, जो कि तीसरा ओवर गोल किया जा रहा है भूपेंद्र के द्वारा अपने कोटे के दूसरे टीम के से तीसरा ओवर लेके भूपेंद्र हल्के हल्के कदमों से आगे बढ़ते हुए अंपायर राउत को पार करते हुए आगे बढ़ के इसको यहाँ पे और यहाँ पे अंपायर
छह रन, शाबाश, बढ़िया, शाबाश लड़के, शाबाश, आराम से खेल, आराम से, बढ़िया।
के साथ बढ़ता हुआ स्कोर। हल्के कदमों से दौड़ना शुरू किया, अंपायर को पार करते हुए
सिट साला।
तो टीम को लगने वाला दूसरा झटका दीपक के रूप में।
मैच अभी हो गया है और मैच हम लोग हार गए हैं। बाकी अब हम लोग जा रहे हैं घर की तरफ। और अखी ने बढ़िया इनिंग खेली पैंतीस रन की, लेकिन लास्ट में तेरह रन से हार गए। कोई नहीं, नेक्स्ट मैच में। घर के लिए तो हम निकल गए हैं अभी, लेकिन भूख भी बहुत ज़्यादा लग गई है। और बीच में एक जगह रुक पड़ती है, मतलब उखीमठ से थोड़ा आगे रॉयल बेकर्स फास्ट फूड, तो यहाँ पर ना कुछ खा लेते हैं, क्योंकि सुबह खाते हैं उसके बाद तो पूरा दिन मैच में। अभी शाम के साढ़े पाँच हो गए हैं और हम लोग घर में पहुँच गए हैं। अब यहाँ पर ना चाय बनाते हैं और उसके बाद चलता हूँ मैं तरसाली वाले घर, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया है मैं तरसाली वाले घर गया ही नहीं। तो आज सारे वहीं पर जा रहे हैं, मतलब चले गए हैं, ताऊ जी बड़ी वहाँ सब लोग चले गए हैं। अब मैं भी चलता हूँ यहाँ से। चलो भाई हमारी चाय भी बन गई है। आज का दिन भी पूरा ऐसे ही मैच में निकल गया है और बहुत बुरा लगता है जब यहाँ से घर से हम सुबह जाते हैं जीत की उम्मीद लेकर और हार हो जाती है ना, तो तब उस टाइम पे बहुत बुरा लगता है। और एक तो वो पास में, चलो यहाँ से अगर ऐसा है कि पास के गांव में गए हो वहाँ पे हारे हो तो वो अलग बात है। यहाँ से जाते हैं तीस चालीस किलोमीटर दूर दूर गांव में खेलने जाते हैं और वहाँ पर गाड़ी बुक करके जाते हैं। मतलब यहाँ से एक गाड़ी पर्टिकुलर हम ग्यारह जो प्लेयर जाते हैं ना वो बुक करके ले जाते हैं। और पर डे का अगर मैं खर्चा अगर बता दूँ तो सिर्फ गाड़ी और गाड़ी का दो हज़ार या तीन हज़ार के बीच रहता है। मतलब एक दिन का जो गाड़ी का खर्चा है वो उतना रहता है। उसके बाद जो अपना खाना पीना होता है, अपना जो टाइम है वो अलग बात है। और हम जो टूर्नामेंट आज हमने खेला उससे बाहर हो गए हैं, मतलब तीन मैच तो हम लगातार जीते, नॉकआउट सिस्टम रहता है ना, तो उसके बाद आज जैसे हार रहे टूर्नामेंट से बाहर ही, तो बुरा लगता है उस चीज़ का। बाकी ये तो गेम है, जो अच्छा खेलेगी वही जीतेगी। पर ऐसा था कि क्लोज मैच था आज भी, बट हार गए, कोई नहीं। अभी शाम के पौने सात हो गए हैं और मैं अभी तरसाले वाले घर में जा रहा हूँ, ऑलमोस्ट पहुँचने वाला हूँ। पूरा अंधेरा तो हो ही गया है, मोबाइल की जो फ्लैश लाइट है उस पर मैं जा रहा हूँ। अभी रात का खाना पीना हो गया है और ये देखो भाई, पता नहीं इस वाले कमरे में मैं लगभग सात आठ दिन के बाद आ रहा हूँ, ये बंद पड़ा था तब से। और एक और बात, जो लड़का मुझे मध्य प्रदेश से मिलने आया था ना, तो वो भी घर पहुँच गया है। कल वो शाम को घर पहुँच गया, मेरे Instagram पे उससे बात हुई है। बाकी बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि जब उतनी दूर से वो आया था तो उसको यहाँ पर घुमा देते, भाई रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। एक में तो वो नाबालिग है, अभी सोलह साल का है और ज़बरदस्ती घर से आया है, तो ऐसे में मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि उसके घर का पता करके, उसके घर वालों से बात करके उसको जितनी जल्दी हो सके यहाँ से वापस भेजना। भाई कुछ भी भरोसा नहीं भाई, यहाँ पर कुछ भी हो सकता था। मतलब ऐसा मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि कुछ होता, मतलब ऐसा उसकी सेफ्टी की वजह से बोल रहा हूँ मैं कि वो अभी छोटा बच्चा था, तो इसलिए मैंने उसको जितनी जल्दी हो सके वापस घर भेजा। तो अच्छी बात है वो घर पहुँच गया। तो चलो भाई, अब एक दो दिन मैं यहीं पर रहूँगा तरसाली वाले घर में। तो इस वाले ब्लॉग को भी यहीं बंद करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड, बाय।